आप और आपके सितारे प्रेजेंट्स एस्ट्रो Vastu सॉल्यूशंस आपके लिए एस्ट्रो सॉल्यूशंस लेकर आते हैं ज्योतिषाचार्य पंडित कृष्ण कुमार पांडे जी, जिनसे आप पा सकते हैं हर समस्या का समाधान। तो कॉल करें आचार्य जी को 408-480-5477 पर और Vastu सॉल्यूशंस जो आपको ले जाते हैं सही दिशा की ओर, आप पा सकते हैं वास्तु कंसल्टेंट Rewa Kumar से, जिन्हें आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं 510-868-3338 पर। सुनना न भूलें every Wednesday from 2 PM to 3:30 PM on Desi 1170 AM। आप और आपके सितारे। Vastu Shastra यानी कि ब्रह्मांड के पंच तत्वों का ताना बाना। By following the Vastu principle, living in harmony with the earth, जो आपकी हर समस्या का निवारण कर सकता है। Contact Vastu consultant Rewa Kumar, who helps to bring peace, prosperity, health, wealth and harmony by removing the Vastu defects from houses, homes, factories, offices and business. If you cannot go for renovation or remodeling, call Rewa Kumar for an equally effective Vastu solution alternative. You can also call her for Vastu solutions for hotels, liquors and gas stations. Vastu consultant Rewa Kumar की वेबसाइट है www.divinevastu.net. Rewa Kumar को कांटेक्ट करने के लिए डायल करें 510-868-3338। इनका ईमेल एड्रेस है divineavc@gmail.com. Contact Rewa Kumar and let her help you do it right the first time.
जय माता दी लिसनर्स, एक बार आपका फिर से इस कार्यक्रम में स्वागत है। और जैसा कि आप सब लोगों को इंतज़ार बना ही रहता है इस कार्यक्रम में एस्ट्रो Vastu सॉल्यूशन में रेवा जी से बात करने के लिए और वास्तु से जुड़ी हुई समस्याओं का निदान पाने के लिए। हमारे जीवन में कई बार हम सब लोग अनेकों प्रकार के उपाय करके जब परेशान हो जाते हैं और कहीं रास्ता नहीं दिखाई पड़ता है और मन में आता है कि करें तो क्या करें, कारण क्या है, परेशानियां पीछा नहीं छोड़ रही हैं, तो ऐसे समय में लिसनर्स मैं आपको कहना चाहूँगा कि आपको ज़रूर निश्चित रूप से संपर्क करना चाहिए रेवा जी से, जिन्हें 25 वर्षों से भी अधिक का अनुभव प्राप्त है इस क्षेत्र में। अगर आपके घर में, होटल में, मोटल में, बिजनेस प्लेस पर, वर्क प्लेस पर, या कि बेडरूम, स्टडी रूम, या कि घर में, प्लाट में, कहीं पर भी, रेस्टोरेंट में, गैस स्टेशन में, या कि लिक्वर स्टोर पर आपको लगता हो कि वास्तु दोष के कारण आपके घर में बरकत की कमी है या बिजनेस अच्छा सा ग्रो नहीं कर रहा है, बच्चों की पढ़ाई में किसी प्रकार की परेशानी है, या रिलेशंस में आपको कहीं कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है और इसका कारण वास्तु दोष हो सकता है, अगर आपको ऐसा लगता है तो जरूर संपर्क करिए रेवा जी से। रेवा जी से बात करने के लिए आपको कॉल करना होगा 408-912-55565 पर, 408-912-5565 पर, जहां पर रेवा जी आपसे बात करने के लिए बिल्कुल विद इन अ मोमेंट यहीं पर होंगी। अगर आप इस टॉक शो के बाद में रेवा जी से बात करना चाहें तो उनका पर्सनल नंबर है five one zero eight six eight three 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 eight, five one zero eight six eight three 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 eight. और अगर आपको कुछ रेमेडीज़ उनके वेबसाइट के माध्यम से प्राप्त करना है तो बहुत सारी रेमेडीज़, बहुत सारे रेमेडीज़ उनकी ब्लॉग में आपको मिल जाएंगे और उनकी वेबसाइट को विजिट करने के लिए आपको जो है जाना होगा W W W divine vastu dot net, W W W divine vastu dot net. और उनका जीमेल आईडी है divine A V C at Gmail dot com, divine A V C at Gmail dot com. तो लिसनर्स कॉल करें रेवा जी से बात करने के लिए, वास्तु से जुड़ी हुई तमाम प्रकार के प्रश्नों का जवाब पाने के लिए, रेमेडीज पाने के लिए। और calling number is to talk to Rewa ji is four zero eight nine one two five five six five, four zero eight nine one two five five six five. Rewa ji, बहुत सारे कॉलर्स बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, हम आपका स्वागत करना चाहेंगे।
जय माता दी। नमस्कार आचार्य जी और मेरे प्यारे लिसनर्स, आपको भी मेरा प्यार भरा नमस्कार।
हाँ रेवा जी, हम लिसनर्स तो हमारी बात करना चाहते हैं और बहुत सारी रेमेडीज़ आपसे लेना चाहते हैं। लिसनर्स मैं क्षमा चाहूँगा, लेकिन उससे पहले हम आपसे रेवा जी ये जानकारी चाहेंगे कि बहुत सारे लोग जो हैं पूजा पाठ यज्ञ अनुष्ठान करते हैं और पूजा पाठ यज्ञ अनुष्ठान करने के लिए मंदिर ही एक सहारा होता है और चाहे वह मंदिर जो है घर का मंदिर हो और चाहे वह बाहर का मंदिर हो, और बहुत सारे हमारे प्रसिद्ध मंदिर जो भारत में स्थित हैं, तो बहुत सारे फेमस मंदिर हैं जहां पर लोगों की जाने की अभिलाषा और इच्छा होती है कि लाइफ में एक बार तो चले ही जाएं।
जी
तो हमारे जो कुछ भारत में मेन मेन टेम्पल हैं, वास्तु से उनका क्या संबंध है और वास्तु के अनुसार वे किस परिस्थिति में हैं?
आचार्य जी, बहुत ही अच्छा आपने सवाल किया। जैसे कि आपने कहा था कि हमारा शरीर जो है वो पांच तत्वों से बना हुआ है। जैसे शरीर पांच तत्वों से बना है, उसी तरीके पूरा यूनिवर्स जो स्थान है, चाहे वो घर हो या बिजनेस हो, पूरा यूनिवर्स भी पांच ही तत्वों से बना हुआ है। अब ये पांच तत्व की जानकारी आप अपने शरीर के लिए तो कर लेते हैं लिसनर्स, लेकिन जहां हम रह रहे हैं या बिजनेस है या घर है, उसके लिए भी बहुत ज़रूरी है। Because this is totally a science, an ancient science है, आर्किटेक्ट साइंस है, पाँच हज़ार पुरानी साइंस है। इंडिया से मैं आपको एक बहुत ही अच्छा शेयर करना चाहती हूँ। अगर जैसे कि हमारा वास्तु डिफेक्ट है, हम जानना चाहते हैं कि हमारे कहाँ कहाँ ये एलिमेंट्स की कमी है। प्लैनेट्स के साथ ये एलिमेंट्स रिलेटेड होते हैं, this is right. Nine planet जैसे ज्योतिष से जुड़े हैं, वही नाइन प्लैनेट्स की हमारे बिजनेस, हमारे घर की दस डायरेक्शन में इनकी जगह होती है। और इनके साथ क्या होता है, ये फाइव एलिमेंट्स।
कैसे इनके बारे और जानें? आचार्य जी ने कहा कि मंदिर के लिए इंडिया, जिसको हम बहुत ही ज़्यादा वर्ल्ड में माना जाता है कि सबसे ज़्यादा धार्मिक स्थान जो है इंडिया में है। इंडिया में अगर आप कभी विजिट करते हैं या आगे वेकेशंस में जा रहे हैं तो ज़रूर जाने की कोशिश करिए। जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, खास तौर ये टेम्पल्स जो फाइव एलिमेंट से हैं। सबसे पहले कि जो शिवाजी, गॉड शिवा है, उनका इन्हीं टेम्पल्स के पांच एलिमेंट से रिलेटेड है और यहीं पे शिवलिंग की पूजा की जाती है। सबसे पहला है चिदम्बरम नटराज टेम्पल, जो स्पेस से रिलेटेड है, स्पेस एलिमेंट का जो बताता है, that is the Chidambaram Nataraj temple. Second है त्रिपुवनी कोइल जगतेश्वर, जो वाटर एलिमेंट से रिलेटेड है। थर्ड कांचीपुरम एकेम्ब्रेश्वर टेम्पल, ये अर्थ से रिलेटेड है। फोर्थ है Tiruvannamalai Arunachaleshwar, this is a fire element. और फिफ्थ आता है श्री कला अष्टि नटाहा टेम्पल, ये जो है एयर से रिलेटेड है। इन पांच एलिमेंट्स एलिमेंट्स टेम्पल्स के बीच में आपको पूरे यूनिवर्स के पांच एलिमेंट्स जिससे वास्तु जुड़ा हुआ है आपको मिलेगा। मैं लिसनर्स, अगर आप जाएं इंडिया, जब भी जाएं, कोशिश करिए इन्हीं पांचों एलिमेंट्स से जो इन्हीं टेम्पल से रिलेटेड हैं, यहाँ की अगर आप कोई भी चीज़ को, वस्तु को लेकर आते हैं, किसी भी प्रोडक्ट को, चाहे वहाँ का आप एक थोड़ा सा अगर वहाँ का एक धागा जो कलावा भी बांधते हैं, अगर आप लेकर आते हैं और उसी एलिमेंट की आपके वास्तु के हिसाब से आपके घर में, आपके बिजनेस में उसी चीज़ की कमी है, तो आप अगर उसको लेकर आएंगे तो आप ये देखिए कि आपने उस एलिमेंट को जगह दे के उस वास्तु दोष को दूर कर सकते हैं। It's very easy और आपको खुद भी एक बहुत सेटिस्फेक्शन होगी। सिर्फ जानने की आप उस समय ज़रूर ये कोशिश करें कि क्या उसकी एलिमेंट की उस घर में कमी है कि नहीं। अगर कमी है तो उसी रिलेटेड टेम्पल का अगर हम कोई भी चीज़, चाहे वहाँ का एक जल होता है, एक सुपारी होती है, कुछ भी अगर आप लेकर, भभूति भी वहाँ की लेकर आकर आप उस पर्टिकुलर उस स्थान पे रखते हैं, तो उसी जगह से आपको वास्तु दोष को दूर करके आप उसका फ़ायदा ले सकते हैं।
हाँ रेवा जी, बहुत अच्छी तरह से आपने बताया कि कि ऑफ कोर्स जो है इस संसार में हम सब लोगों को भेजने से पहले परमात्मा ने सृष्टि की संरचना किया और शरीर को बनाने से पहले जो है नदी, तालाब, पेड़, पक्षी, पेड़ और हम समुद्र, इन सब चीज़ों का संरचना किया ताकि हम सब लोगों को पंचतत्व के माध्यम से हमारा जीवन सुख में बन सके।
बिल्कुल।
तो बहुत अच्छा आपने ये इस तरह से समझाया लोगों को मंदिरों के माध्यम से। और रेवा जी, वास्तु में बहुत सारे लोग जो है कई बार इंटीरियर डेकोरेशन करते हैं लोग।
जी। जी।
अब उनको अपने हिसाब से जो इंटीरियर डेकोरेटर होते हैं आजकल, वो अपनी विवेक और ज्ञान के अनुसार बहुत अच्छा घर को सजा तो देते हैं, लेकिन क्या अगर वो इंटीरियर डेकोरेटर वास्तु के कुछ बिंदुओं को, पॉइंट्स को अपने ध्यान में रख लें तो क्या इसमें सोने पर सुहागा और नहीं हो सकता है?
जी।
एक दूसरा, क्या इंटीरियर डेकोरेटर को वास्तु का थोड़ा सा ज्ञान होना चाहिए?
जी, बहुत अच्छी बात करी आचार्य जी। बिल्कुल, हमेशा आर्किटेक्ट और इंटीरियर डेकोरेटर को जो भी हैं उनको वास्तु की नॉलेज ज़रूर होनी चाहिए। और ज़्यादातर आजकल जितने भी एजुकेटेड हैं वो भी इसी चीज़ को, इस साइंस को मानते हैं। क्योंकि अगर आपके अभी तक हमने कई बार आपसे घर के एक्सटीरियर्स के बारे में बात करी, आज आचार्य जी ने इंटीरियर का सवाल किया। जी हाँ, अगर आपका घर का फर्नीचर है, बेड है, इवन कि अगर एक टेबल भी प्रॉपर शेप में नहीं है, जैसे कि ज्योमेट्रिकल शेप्स के ऊपर में हम कई बार बात करते हैं, अगर प्रॉपर शेप में नहीं है तो वो हमारे को नेगेटिव रिजल्ट्स देती है। सपोज कर लीजिए अगर आपके रिलेशंस के बीच में प्रॉब्लम है, रिलेशंस में प्रॉब्लम है, अगर बेड है, बेड की अगर प्रॉपर शेप नहीं होकर या बेड के नीचे आपने स्टोरेज स्पेस बनाया हुआ है और उसके बीच में आपने सब क्लटर्स रखा हुआ है, जूता रखा हुआ है, तो वो आपके रिलेशनशिप पे प्रॉब्लम्स लेकर आएगा ही आएगा। बेड, जी हाँ।
लेकिन रेवा जी, आजकल जो फर्नीचर्स वगैरह बन रहे हैं, जैसे कि बहुत कॉमन बातें हैं कि बेड के नीचे जो है एक ड्रॉज वगैरह होते हैं और स्पेस कम होता है घरों में, तो लोग उसको बचाने के लिए जो है, हाँ,
जी। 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 बिल्कुल। आचार्य जी कर सकते हैं उसको, उसमें वो कंफर्ट्स रखें, बेडशीट्स हैं, कंफर्ट्स हैं, पिल्लोज रखें, ना कि उसके अंदर अपनी ज्वेलरी रख रहे हैं या उसमें जूते रख रहे हैं, बर्तन रख रहे हैं।
ऑफ कोर्स, of of course of course जो है अगर ज्वेलरी रखना है तो ज्वेलरी की ही रखने के लिए जो उनका जो निश्चित स्थान है उसका जरूर से सेलेक्ट करना चाहिए ऑफ कोर्स।
It should not be like this. वहां पर वह रखें। उसी तरह से बेड की शेप के ऊपर में डिपेंड करता है। आप देखते हैं कि बेड की जहाँ के सर की तरफ में अगर आप हेड साइड में देखते हैं, it should not be like this कि ऊपर से बीम आ रही है, या बेड पे अगर मिरर है तो that is very negative, वो आपकी बॉडी को रिफ्लेक्ट कर रहा है और आपके लिए प्रॉब्लम्स लेकर आता है।
हाँ रेवा जी, कॉलर्स काफ़ी देर से जो है इंतजार कर रहे हैं, हम थोड़ा सा क्यों नहीं उनको अटेंड करें।
जी मैं क्यों नहीं लेंगे आचार्य जी, कॉल्स लेते हैं। Yes, you live on air with Rewa Kumar.
नमस्कार रेवा जी, मुझे आपसे एक क्वेश्चन पूछना था।
नमस्कार जी।
आ, आपने बताया था कि नॉर्थ सॉरी साउथ वेस्ट में कोई इलेक्ट्रिकल चीज़ें हैं तो चलेगा, तो अगर वहाँ पे टीवी है तो भी चलेगा, लाइक it's okay?
जी बताएं। हम्म देखिए, साउथ वेस्ट में इलेक्ट्रिकल चीज़ों के लिए मैंने कभी नहीं कहा, साउथ ईस्ट में इलेक्ट्रिक चीज़ें होनी चाहिए।
Oh oh okay
जी हाँ, साउथ वेस्ट में नहीं, ना ही साउथ वेस्ट में वाटर होना चाहिए। साउथ ईस्ट में आपको अर्थ से रिलेटेड मीन्स कि आप हैवी फर्नीचर रख सकते हैं, कुछ स्टोर करना चाहते हैं हैवी स्टफ को वो रख सकते हैं। आप साउथ वेस्ट में अपना बेडरूम बना सकते हैं। अगर आपका बैकयार्ड है वहाँ पर आप गार्डन बना सकते हैं, रॉक गार्डन बना सकते हैं, लैंडस्केपिंग कर सकते हैं। It should be like this.
okay.
एक्चुअली हमारा टीवी का स्पेस वहीं पे है तो टीवी को हम वाटर एलिमेंट कंसिडर करेंगे या फायर?
जी नहीं, फायर फायर के साथ करेंगे या ज़्यादा हो सेकंड है आप नॉर्थ वेस्ट की तरफ रख सकती हैं।
हाँ हाँ। नॉर्थ वेस्ट की तरफ रख सकते हैं और अ, वहाँ पे हमारा फायर प्लेस भी है तो वो चलेगा?
हाँ जी। आ, किधर नॉर्थ वेस्ट में?
नहीं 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 साउथ वेस्ट में मगर मैं यूज़ नहीं करती हूँ।
जी नहीं, जी नहीं, नहीं फायर का नहीं, आप अवॉइड करिए। अगर आप देखते हैं कि आप फायर की जगह को वहाँ पर फायर मत यूज़ करिए, उसके आगे अगर आप करना चाहें पूरा साउथ वेस्ट आता है तो वहाँ पर येलो कलर के वास में येलो कलर के फ्लावर्स को जगह दीजिए। साउथ वेस्ट में इवन की ग्रीन कलर के भी घर के अंदर प्लांट्स नहीं रखना चाहिए।
अच्छा, thank you.
You welcome जी। लेते हैं next call. Yes, you live on air with Rewa Kumar.
Direction. Yes, ma'am. I my kids' uh, bedroom is in the west side, and their head is towards north side. I just want to change there so that uh, um, which side you want me to change their uh, bed direction so that uh, they can.
जी, सबसे पहले if they people are sleeping in the west direction at the, at the uh, 90 degree angle, this is okay. If this is north west, that is not good for them, and the same if it is south west corner, that is also not good. तो you just try कि उनका 90 डिग्री एंगल वेस्ट में अगर उनका बेडरूम है, that will give you good results.
Mm-hmm.
Sir का डायरेक्शन अगर साउथ की तरफ या वेस्ट की तरफ करेंगे तो आपको फ़ायदा होगा, लेकिन बच्चों के सर के पीछे कभी भी विंडो या डोर नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ जी जी हाँ बताएं।
क्योंकि हम्म, तो उनका जो विंडो है, अगर मैं वेस्ट वाली साइड करती हूँ तो विंडो बिल्कुल बेड के ऊपर आती है।
आ, विंडो बिल्कुल बेड के पास में आती है, सर के ऊपर आती है आप कह सकती हैं। तो आप उनका ईस्ट की तरफ सर कर दीजिए अगर ईस्ट वॉल है तो,
यस यस। अच्छा, ओके ओके, ठीक है।
पर नॉर्थ वॉल में नहीं करेंगे। और पैर भी देखिए कि दरवाजे को बिल्कुल पॉइंट नहीं करें।
अच्छा, ठीक है जी, ठीक है। और जो जो अगर ईस्ट वाली साइड करते हैं तो बाथरूम है, it's okay, कोई बात नहीं।
और देखिए बाथरूम है, बाथरूम के दरवाजे को बंद करके रखिए, वो ज़्यादा बेटर रहेगा।
ठीक है जी, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
लेते ठीक है, लेते हैं next call. Yes, you live on air with Rewa Kumar.
नमस्ते रेवा जी।
नमस्कार जी।
मैं हम अपने बेटी किरण सिंह के विषय में जानना चाहती हूँ।
आ, जी देखिए, अगर आपका कोई एस्ट्रोलॉजी से जुड़ा सवाल है वो हमारे साथ हमारे आचार्य जी होते हैं, वही पूरा बता पाएंगे। मैं तो घर की अगर आप कुंडली जानना चाहते हैं तो मैं उसमें मदद कर सकूंगी।
ओह, अच्छा अच्छा। नहीं, विशेष कर हमने अपने बेटी के भविष्य के बारे में, उनके शादी के लिए।
जी हाँ, आप जी हाँ बिल्कुल, आप आचार्य जी को आचार्य जी को शो के बाद कॉल करें four zero eight four eight zero five four seven seven. हाँ, अगर शादी में डिले हो रहा है और आप सोचते हैं कि काफ़ी उम्र हो रही है, शादी नहीं हो रही, तो आप अपने बच्चे को, अपने बेटे को नॉर्थ वेस्ट बेडरूम में जगह देंगे तो शादी की जल्दी अपॉर्चुनिटी या प्रपोजल्स आएंगी नॉर्थ वेस्ट में।
रेवा जी, आपने बहुत अच्छी जानकारी हमारे लिसनर्स को दिया और आप हम लोग बात कर रहे थे इंटीरियर डेकोरेटर के बारे में।
इंटीरियर के लिए। तो आचार्य जी, जैसे कि बच्चों की स्टडी टेबल्स के लिए हो जाता है, जब मैं विजिट करने के लिए जाती हूँ वहाँ बहुत प्रॉब्लम्स आती हैं। सबसे पहले तो बच्चे का जो स्टडी टेबल है that should be wooden. हमेशा कोशिश करिए कि वो वुड का ही हो और जो उनकी चेयर है जिसमें वो पढ़ते हैं, स्टडी करते हैं, while studying the chair which they are using that should be also wooden, four legged होनी चाहिए। नेक्स्ट, बच्चों को मेटल का बेड आप हमेशा अवॉइड करिए। जब भी बच्चों का बेड हो वो वुडन ही बेड होना चाहिए। बच्चों के साथ साथ कई बार घर में हमारे हेल्थ इश्यूज होते हैं and if you are not feeling well तो भी बेड जो हो वो होना चाहिए वुडन। लेकिन आचार्य जी, बेड के लिए मैं खासतर एक चीज़ बताना चाहूँगी कि जो उसकी लेग्स हैं, कभी आपने देखा होगा आचार्य जी, बहुत पुराने समय में अगर हम अपनी लाइफ को कुछ तीस साल पच्चीस साल पहले भी ले जाएं, पुराने समय में जो बेड होते थे उनके जो लेग्स होती थी वो बिल्कुल सॉलिड होती थी और नीचे से जगह क्लीन करने की पूरी होती थी।
हम्म हम्म।
वाई? ताकि वहां पर कोई भी नेगेटिविटी ना रहे। तो अगर अगर आपके घर में फर्नीचर है, बेड है, तो आप कोशिश करिए कि अगर नया लेने के लिए जा रहे हैं तो बेड जैसे भी हो उसके नीचे इतनी स्पेस हो कि अगर आपको क्लीन करना है कर सकें, लेकिन उसके नीचे प्लीज़ ब्रूम को झाड़ू मत रखिए। <laughs> कई बार मुझे मिलता है, बिल्कुल मैं देखती हूँ वहाँ पर बहुत ही नेगेटिव रिजल्ट्स मिलते हैं, जहाँ पर आपके बच्चे अपने शूज़ हैं सब स्टोरेज कर रहे हैं तो बेड के नीचे कर रहे हैं, तो just try to avoid them.
झाड़ू या चप्पल भी ना मिल जाए।
घर के फर्नीचर में, इंटीरियर्स के बीच में, लिविंग रूम या फैमिली रूम में आप जो सेंटर टेबल है वो जरूर देखें। सेंटर टेबल के साथ साथ में आपको फर्नीचर, अगर आपका हैवी फर्नीचर है, लेदर का फर्नीचर है, that should be always in the south west में अगर आपका फैमिली रूम या लिविंग रूम हो। लेकिन अगर आपका नॉर्थ ईस्ट में लिविंग रूम है तो लिसनर्स वहाँ पर जो भी फर्नीचर होगा, जो भी सोफा होगा, वो भी इतना लाइट होना चाहिए कि उसके नीचे भी आपको नीचे खाली जगह मिले, भरा हुआ नहीं हो, ताकि आपको एक तो लाइट होगा और नॉर्थ ईस्ट आपका हैवी नहीं होगा। लेकिन जो टेबल है, टेबल अगर आपका उसके जो एजेस हैं that should not be sharp और कर्व, मीन्स कि जो टेबल की जो लेग्स हैं वो भी प्रॉपर हो। अगर आप लेते हैं फोर और जैसे कह सकते हैं कि स्क्वायर ले सकते हैं, रेक्टेंगल ले सकते हैं, ओवल शेप में ले सकते हैं, लेकिन कई बार बिल्कुल उल्टी सीधी शेप्स होती हैं, उनको आप ज़रूर अवॉइड करिए। It should not be like this, क्योंकि टेबल्स जहाँ पर आपको बैठना है, जहाँ आपको किसी से बात करनी है, तो वहाँ आपको पॉजिटिव एनर्जी मिलनी चाहिए, पॉजिटिव वाइब्स मिलनी चाहिए। लेकिन अगर वही टेबल अगर आपका वुडन कई बार टूटा हुआ होता है या डर्टी है, तो आप उसको उसी पे ही बैठ के अगर आप कुछ भी काम करना चाहेंगे या कोई बिजनेस मीटिंग करना चाहेंगे तो वो आपको रिजल्ट्स बिल्कुल नेगेटिव देगी।
रेवा जी, इंटीरियर डेकोरेटर डेकोरेशन के बारे में हम लोग जिक्र कर रहे हैं और आप बच्चों की टेबल, स्टडी टेबल के बारे में और चेयर के बारे में बात कर रही हैं।
जी।
इनके बेड और कर्टन,
बहुत अच्छा।
इनके बेड और कर्टन को कैसा रूप देना चाहिए जिससे कि उनको पॉजिटिव एनर्जी मिले वास्तु के अनुसार?
आचार्य जी, बच्चों का अगर आप कहते हैं कि बेड और कर्टन, अगर उनका वेस्ट कॉर्नर में, वेस्ट 90 डिग्री वेस्ट में या ईस्ट में या नॉर्थ में या साउथ में बेडरूम है, तो चारों बेडरूम्स के कलर हमारे बिल्कुल अलग हैं। क्योंकि नॉर्थ में अगर 90 डिग्री पे या ईस्ट में अगर बच्चों का बेडरूम है, तो अगर वहाँ पर आप बिल्कुल लाइट, एकदम सॉफ्ट या जितनी ज़्यादा एनर्जी आने की कोशिश कीजिए कि लाइट आए और लाइट कलर्स दीजिए। लाइट कलर्स कैसे, just like you can go for greenish light, sea green colour आप दे सकती हैं, सी ब्लू कलर आप लोग दे सकते हैं उसको। लेकिन जो बेड होगा, बेड पे जो कंफर्ट्स होंगे that should be always light. आपसे मैं ज़रूर एडवाइस करूंगी अकॉर्डिंग टू वास्तु प्रिंसिपल्स, बच्चों के बेडरूम में जहां देखते हैं कि ब्लैक कलर के, dark red, dark blue colour के अगर कंफर्ट्स हैं तो वो बच्चों को बहुत नेगेटिव थॉट्स देते हैं। तो just try to avoid them. जितना आप उनको लाइट सूदिंग कलर्स देंगे उतना ही अच्छा आपके बच्चे कंसंट्रेट करेंगे। वैसे ही अगर आपका साउथ या वेस्ट 90 डिग्री एंगल पे अगर आपके बच्चों का बेडरूम है तो इस रूम में क्या कर सकते हैं आप, हैवी कर्टन्स को लगाइए ताकि साउथ या वेस्ट से आफ्टर 2 पीएम की जो भी हमारे को वाइब्स आती हैं, जो हमारे को एनर्जी आता है, उसको हम थोड़ा कम कर सकें। वहाँ पर आप मोटे हैवी कर्टन्स लगा सकते हैं। लेकिन जो बेड है, बेड के बीच में फिर वही एज यूजुअल कि आप उसको डीक्लटर मत करें, it should be always clutter free. लेकिन वहाँ पर भी आप अगर लाइट कलर देंगे that will help you. आप अर्थ कलर को जितना अच्छी तरह जगह देंगे, बेज कलर को देंगे in south and west, that will help you lot.
Listeners, आप सुन रहे हैं रेवा जी को, और रेवा जी से अगर आपको लगता है कि वास्तु के प्रश्नों को लेकर के, रेवा जी से रेमेडीज लेकर के आप अपने घर में कुछ उन्नति कर सकते हैं, खुशियां ला सकते हैं, तो you should not have any kind of hesitation. Just give us a call to talk to Rewa ji. The calling number is 408-912-5565।
Acharya ji, अभी तो जैसे लिविंग रूम किचन में मैं देखती हूँ कई बार विजिट करने पे कि किचन में अगर आपका कुकिंग स्टोव है वो बहुत ही कई बार गंदा मिलता है, वो बहुत ज़्यादा रिलेशनशिप के ऊपर में गलत असर डालता है। जिस घर में अगर देखें कि हस्बैंड वाइफ के बीच में आर्ग्यूमेंट्स हैं या प्रॉब्लम्स आ रही हैं या बेवजह ही घर पे कहीं ना कोई अल्कोहल का बहुत ज़्यादा ही जोर है, तो ज़रूर वहाँ पर कुकिंग स्टोव गंदा होगा। तो मेरी तो ये एडवाइस ये भी है लिसनर्स की, कोशिश करिए चाहे कितना भी लेट हो जाए, रात को आपका जो कुकिंग स्टोव जहाँ आप खाना बनाती हैं that should be neat and clean, उसको आप बिल्कुल गंदा नहीं रखें। जब साथ ही साथ साफ करेंगे तो बहुत ही अच्छा है, एटलीस्ट नहीं तो शाम के समय जरूर उसको साफ करें।
आ, रेवा जी, इससे जुड़ा हुआ छोटा सा एक मस्तिष्क में विचार आ रहा है कि आजकल हर कोई जो है परमात्मा से, आप देखें कि अगर भारत से ज़्यादा यहाँ पर लोग धर्मात्मा बने हुए हैं और धर्म से विश्वास रखते हैं, आस्था भी रखते हैं।
जी जी। जी बिल्कुल। जी जी जी
People wanted to get the blessing of God by doing the पूजा पाठ, अनुष्ठान, यज्ञ वगैरह वगैरह, लेकिन because of the shortage of the time, their, their busy schedule, वो पूजा नहीं कर पाते हैं, मंत्र नहीं पढ़ पाते हैं या ऐसी चीज़ों से थोड़ा दूर रहते हैं।
जी ji हम्म हम्म बिल्कुल।
कुछ ऐसा ही मैं समझता हूं कि वास्तु के नियमों का पालन करने में भी थोड़ा सा because of their busy schedule, कई बार वो किचन साफ नहीं कर पाते हैं, कई बार जो है क्लटर वगैरह ठीक से सही नहीं कर पाते हैं, कई बार जो है proper all, all the stuffs are not placed at proper places, तो जल्दबाजी में देर हो रही है, इग्नोर कर जाते हैं, थके हुए होते हैं, परेशान होते हैं, तो निश्चित रूप से इसका असर तो बुरा पड़ता ही है।
जी। जी।
पूजा पाठ नहीं करेंगे तो उसका परमात्मा का फल कहाँ से मिलेगा?
जी।
अगर इन चीज़ों को वास्तु का ध्यान नहीं रखेंगे तो उसका अच्छा सा फल कहाँ से प्राप्त होगा?
जी।
लेकिन फिर भी ऐसा कोई सिंपल सिंपल सा उपाय जो बताएं हमारे लिसनर्स को, जिससे कि वास्तु के साथ अपने आप को जोड़ करके कुछ प्रॉस्पेरिटी या कि उनकी इच्छाएं पूरी हो सके।
जी। आचार्य जी, आपने सही कहा कि समय, समय अगर हम ये सोचते हैं कि हमारे पास समय का अभाव है तो ये आचार्य जी मैं थोड़ा सा आपसे माफ़ी ज़रूर चाहती हूँ, आप मेरे बड़े हैं, मैं आपको इस चीज़ की आपकी हर बहुत मान करती हूँ आपका, लेकिन समय के अभाव को अगर हमने खुद ही बनाया है, ये हमने खुद ही कहा है कि मेरे पास समय नहीं है, क्योंकि हम समय का सही प्रयोग ही नहीं कर रहे।
धन्यवाद।
अगर आप पहले दिन से ही उसको क्लीन करके रखेंगे तो आचार्य जी मुझे नहीं लगता कि दूसरे दिन हमारे को उस पर ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी।
नहीं, मेरा, मेरा कहने का तात्पर्य वह नहीं है। मेरा कहने का तात्पर्य सिंपल, सिम, हाँ, सिंपल में, हाँ, हाँ,
कि हाँ, कि आपके समय की कमी होती है अगर हम नहीं पूरा कर सकते तो सिंपल वे में मैं इतना ज़रूर कहूँगी कि एटलीस्ट आप इतना तो कर सकते हैं कि नॉर्थ या ईस्ट की सुबह उठते वक्त उसकी लाइट को तो अंदर आने दीजिए, क्योंकि नॉर्थ से ही आपको एनर्जी आनी है। उस समय आप अपने कर्टन्स को नॉर्थ डायरेक्शन और ईस्ट डायरेक्शन से आप कर्टन को रिमूव करिए, सनलाइट को अंदर आने दीजिए, क्योंकि जहाँ से जैसे ही घर के अंदर सनलाइट आएगी आप देखेंगे कि पूरे घर में रोशनी है। इवन कि मैं वास्तु के लिए कहती हूँ अपने क्लाइंट्स को भी, सभी को, कि आप खुद भी देख सकते हैं कि आपके घर में वास्तु की कितनी एनर्जी है। अगर आप सारी विंडोज़ को कर्टन्स कर दीजिए, then you see कि आपके घर में कितनी विजिबिलिटी है। अगर फिर भी रोशनी है तो it means कि वहाँ पर फायर की पूरी पूरी लाइट आ रही है। अगर आप ये देखते हैं कि उसको हटाने के बाद में भी अंधेरा है तो it means कि there is some negativity. अगर आपने विंडोज़ बंद कर दी फिर भी you are getting कहीं अच्छी पॉजिटिव आपको एयर की वाइब्रेशन है, it means कि air element is related with that house. लेकिन कई बार विंडोज़ हैं, सब कुछ है, फिर भी हमारे को वहाँ पर सफोकेशन हो रही है, तो that means there is a negativity. तो it's a very, जैसे आचार्य जी ने चाहा वैसे ही कि इट्स वेरी सिंपल कि अगर आप मॉर्निंग के समय नॉर्थ और ईस्ट की तरफ से विंडोज़ को खोल दीजिए, एयर को आने दीजिए, लाइट को आने दीजिए, ताकि आप पॉजिटिव रिजल्ट्स लें। और कहीं अगर आप देखते हैं कि नॉर्थ ईस्ट में हमारी विंडो नहीं है, कई बार होता है अपार्टमेंट्स में आचार्य जी नहीं मिलता, तो अगर नॉर्थ ईस्ट में विंडो नहीं है तो एटलीस्ट अगर कोई भी रिलीजन से आप रिलेटेड हो, चाहे वो हिंदू हो तो गायत्री मंत्र लगाएं, कोई दूसरा है तो आप दो मिनट के लिए लगा लीजिए, जब तक आप तैयार हो रही हैं तब तक गायत्री मंत्र को घर में चलने दीजिए।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल हम्म हम्म नहीं होता है हम्म।
या अगर आप कोई भी रिलीजन से उनसे जो भी आपका पूजा का गाना हो, भगवान जी का गाना हो, उसको आप कुछ देर के लिए प्रेयर को, अच्छी प्रेयर को घर में उसकी वॉइस को आने दी, मीन्स कि स्पेस को जगह दीजिए, जो साउंड आएगी स्पेस को जगह मिलेगी तो भी हम वास्तु की नेगेटिविटी को दूर कर सकेंगे।
तो लिसनर्स, आप डेफिनेटली जो है मैं समझता हूँ कि इससे बढ़िया और छोटा सा उपाय और क्या हो सकता है कि जो है आप कम से कम विंडो के कर्टन्स को हटा दें और ताकि वहाँ की फायर जो है एनर्जी जो है आपको घर के अंदर मिले।
बिल्कुल।
और और ज़्यादा जानकारी आपको चाहिए तो आपको रेवा जी से संपर्क करना होगा। और रेवा जी से इस समय पर बहुत थोड़ा सा समय, पाँच मिनट का हम लोगों के पास रह गया है। If you have any question don't hesitate, just give us a call to talk to Rewa ji at four zero eight nine one two five five six five. और अगर इस टॉक शो के बाद में आपको रेवा जी से बात करना है तो you have to call to talk to Rewa ji. The number is five one zero eight six eight three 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 eight, five one zero eight six eight three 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 eight. Rewa ji, समय बड़ी तेजी से भागता भाग रहा।
समय बहुत हो गया है तो बाकी मेरे कॉलर्स हैं, मैं आपसे माफ़ी चाहूँगी कि मैं आपकी कॉल्स नहीं ले पाई, लेकिन आप शो के बाद कॉल कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप किसी पैकेज में भी इंटरेस्टेड हो आचार्य जी, उसके लिए भी ये मुझे कॉल कर सकते हैं। जहाँ पर हम देखते हैं कि घर का सब ठीक है, फिर भी अगर ग्रो नहीं कर रहा तो हो सकता है कहीं हमारी बिजनेस या वर्क प्लेस पे प्रॉब्लम तो नहीं। अगर बिजनेस सही है, बिजनेस में है, लेकिन घर में जाते ही स्ट्रेस आ जाता है, प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, लॉसेज आ जाती हैं, माइट बी कि घर की प्रॉब्लम हो। तो अगर आप चाहें लिसनर तो घर और ऑफिस का या बिजनेस और घर का, वर्क प्लेस घर का आप इकट्ठा भी में से चाहें तो पैकेज के थ्रू आप प्रॉपर जानकारी ले सकती हैं। ये था वास्तु का शो, जहां पर आपके साथ सही दिशाओं की तरफ लेकर जाती हैं और आपकी दशा को सुधार देती हैं Rewa Kumar वास्तु कंसल्टेंट। कोई भी वास्तु से जुड़ा सवाल हो कॉल करें रेवा को five one zero eight six eight thirty three thirty eight. और एस्ट्रोलॉजी ज्योतिष से जुड़ा कोई सवाल हो आप कॉल करिए आचार्य जी पंडित कृष्णा कुमार पांडे, जो जी हैं मंत्रों के महारथी, वेद पुराण शास्त्र के विशारद। आचार्य जी का नंबर four zero eight four eight zero five four seven seven. जाते हुए ये शब्द आप सबके लिए,
जिंदगी की असली उड़ान बाकी बाकी है, जिंदगी के कई इम्तिहान अभी बाकी हैं, अभी तो नापी है मुट्ठी भर जमीन आपने, अभी तो सारा आसमान बाकी है। जय माता दी।